इस वक्त पूरे देश में अगर हम राजनीति की बात करें तो फिलहाल ममता बनर्जी बिल्कुल सुर्खियों में बनी हुई हैं। आप सबने व्यूअर्स देखा क्या कि एक तरफ कहीं वो टेलीविजन हो या फिर हो डिजिटल मीडिया, हर जगह पर बस एक ही नाम और वो है ममता बनर्जी। और उसका पहला जो कारण है वो ये है कि इंडिया का गठबंधन, जिसमें ममता बनर्जी या फिर तृणमूल कांग्रेस की बहुत ही बड़ी भूमिका होने वाली है। और इसके साथ ही जो ममता बनर्जी ने खुद ऐलान किया पहाड़ों में जाके, वो ये कि वो मिलना चाहती है नरेंद्र मोदी यानी कि प्रधानमंत्री से। और इसके बाद ही चर्चाएं शुरू हो चुकी है। एक तरफ जहां ये बोला जा रहा है कि ममता बनर्जी जिस तरह से उन्होंने साफ-साफ शब्दों में पत्रकारों के सामने आकर कह दिया कि वो वहां पर मिलना चाहती है प्रधानमंत्री से, और उसका बिल्कुल एक ही कारण है, वो ये है कि जो भी राशि अभी तक नहीं मिली है सरकार को, राज्य सरकार को, वो केंद्र से मांगना चाहती है। यहां तक कि उन्होंने ये कहा कि वो नरेंद्र मोदी को ये बातें बताएंगी और फिर से जो भी बाकी है राशि, वो सारी राशि राज्य को मिले, वो सारी कोशिशें करेंगी। लेकिन दूसरी तरफ राजनीतिक माहौल में अभी से ये चर्चाएं शुरू हो चुकी है, क्या सिर्फ यही वजह है कि ममता बनर्जी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिलना चाहती है, या फिर इसके पीछे है कुछ और राज? ये सवाल उठने शुरू हो चुके हैं व्यूअर्स। और यही पर बात आती है कि देखा गया कि जिस तरह से महुआ मोइत्रा का सांसदीय जो पद था वो खारिज हो चुका है और इसके बाद से एक के बाद एक टिप्पणी ममता बनर्जी करती हुई नजर आई केंद्र के विरोध में, बीजेपी के विरोध में। लेकिन अब उनका दिल्ली जाना, उन्होंने पहाड़ से खुद कहा कि 18 से 20 तारीख तक वो दिल्ली में रहेंगी और इसी बीच वो प्रधानमंत्री का समय मांग रही हैं। उन्होंने क्या कहा पहले वो सुनते हैं।
कि हम हमारा साथ फ्यू एमपीज को लेके हम मीट करने चाहती हूँ कि हमारा 100 दिन का काम का रुपया नहीं दिया है और 100 दिन का काम पे जो काम किया है उसका रुपया भी नहीं दिया गया है और हमारा एक लाख फिफ्टीन थाउजेंड मनी हमारा रुक के रखा है। हेल्थ में भी टाका रुपया देना हमारा शेयर देना बंद कर दिया है। हमारा बांग्ला बाड़ी करने के लिए जो शेयर था हमारा वो भी बंद कर दिया। हमारा ग्रामीण रास्ता का भी शेयर बंद कर दिया। हॉस्पिटल का शेयर जो हेल्थ का भी मिलता है हमारा, जो हमारा शेयर से मेरे को उसका रुपया नहीं चाहिए, लेकिन हमारा जो शेयर है हर स्टेट का अगर मिलता है तो हमारा क्यों नहीं मिलेगा। इसी के लिए हमने टाइम मांगा, अगर टाइम देते हैं तो ठीक है, लेकिन हम तो जरूर जाएंगे। हम 17 को इवनिंग में दिल्ली जाएंगे और हम 18, 19, 20 हम देखेंगे, अगर टाइम मिलेगा तो ठीक है, नहीं तो हमारा जो करना है हम तो करेंगे।
तो देखा आपने कि किस तरह से ममता बनर्जी ने खुद ही ऐलान किया है और उसके बाद ही विरोधियों का कहना है कि ममता बनर्जी मीटिंग नहीं, सेटिंग करना चाहती है नरेंद्र मोदी से, क्योंकि दबाव में है तृणमूल कांग्रेस। विरोधियों का कहना है कि जिस तरह से केंद्रीय जो एजेंसियां हैं जैसे कि ईडी, सीबीआई, जिस तरह से उन्होंने जांच शुरू की है और एक के बाद एक तृणमूल कांग्रेस के हेवी वेट जो करता है वो है उनकी नजर में। और अब ममता बनर्जी करना चाहती हैं सेटिंग, ऐसा ही कहना है विरोधियों का। और उसके ऊपर जिस तरह से महुआ मोइत्रा को उनके सांसद पद से हटाया गया, लेकिन अब सवाल उठ रहे हैं कि जैसे ही महुआ मोइत्रा का सांसद पद खारिज हुआ तब से ममता बनर्जी उनके पास खड़ी हैं। न सिर्फ खड़ी हैं, उन्होंने कहा कि वो काफी नाखुश है कि जिस तरह के कदम बीजेपी ने उठाए हैं। लेकिन इस मामले में क्या बात करेंगी ममता बनर्जी नरेंद्र मोदी से, ये सवाल उठ रहे हैं। या फिर कुछ ऐसा साझा करने की कोशिश करेंगे कि ये पूरा जो मसला है वो थोड़ा ठंडा पड़ जाए, क्योंकि सामने ही हमें याद रखना है व्यूअर्स कि बिल्कुल सामने दरवाजे पर दस्तक दे रही है चुनाव, लोकसभा निर्वाचन या लोकसभा चुनाव 2024, और उसके तहत उसके मद्देनजर रखते हुए ममता बनर्जी ब्लूप्रिंट तैयार कर रही हैं, ऐसा ही बोला जा रहा है। और विरोधियों की तरफ से ये बोला जा रहा है क्योंकि लोकसभा चुनाव सामने ही है, तो तृणमूल कांग्रेस के जो ये हेवी वेट नेताएं हैं जिनके विरुद्ध में सीबीआई ईडी जो कड़ी जांच कर रही है, ये थोड़ा सा स्लो डाउन हो, थोड़ी गति धीमी हो, ये बात भी करना चाहती है ममता बनर्जी। ऐसे विरोधियों के जो तर्क है, जो प्रश्न उठ रहे हैं उनके विरुद्ध में, इस हिसाब से बोला जा रहा है कि ममता बनर्जी ब्लूप्रिंट तैयार कर रही है चुनाव के लिए। नरेंद्र मोदी से बात कर कर उनके सारे सवालों या प्रश्नों के जवाब उन्हें मिलेंगे या फिर जो वो चाहती है क्या वो पूरा होगा। और ये सब तभी होगा जब नरेंद्र मोदी यानी कि प्रधानमंत्री समय देंगे मुख्यमंत्री, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को। तो क्या ये बैठक जो होने वाली है ये क्या सिर्फ मीटिंग है या सेटिंग, ये प्रश्न तो उठा रहे हैं विरोधी। लेकिन अब देखना यह है कि ममता बनर्जी को क्या समय मिलता है नरेंद्र मोदी से, और अगर मिलता है तो किन किन मसलों पर बात करती हैं ममता बनर्जी। हमारी नजर रहेगी और आपकी नजर जरूर से जरूर रहे digital khabrilal पर। सब्सक्राइब कीजिएगा, देखते रहिएगा digital khabrilal, क्योंकि ये प्लेटफॉर्म है खबरें आपकी, नजर हमारी।